Welcome to Edneet. घर गृहस्थी व बॉडी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। नीचे दिया गया रेड बटन दबाकर ये फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे राजस्थान की फेमस प्याज की कचौरी। हलवाई के जैसी टेस्टी व खस्ता कचौरी बनाने के लिए आप ये वीडियो ज़रूर देखें। इसके लिए हमें चाहिए दो कप गेहूं का आटा, एक टेबलस्पून सूजी, दो टेबलस्पून बेसन, दो उबले हुए आलू, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जीरा, नमक, आधा चम्मच सरसों के दाने, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अमचूर, एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, तीन से चार मीडियम साइज़ के प्याज जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है, और इसके अलावा फ्राई करने के लिए ऑयल। आइए पहले कचौरी का आटा रेडी कर लेते हैं। दो कप गेहूं के आटे में एक टेबलस्पून सूजी डाल लेंगे। सूजी से हमारी कचौरी खस्ता बनेगी। एक चौथाई चम्मच नमक डाल लेंगे। एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल लेंगे। कचौरी हैवी होती है तो इसमें अजवाइन डालना हमारे पेट के लिए ठीक रहता है। अब हम इसमें लगभग दो चम्मच ऑयल डाल लेंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो आप इसकी जगह ऑलिव ऑयल या देसी घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब चेक कर लेते हैं कि ऑयल का प्रॉपर अमाउंट डला है या नहीं। इसके लिए इस तरह से मुट्ठी बनाएंगे। अगर मुट्ठी खोलने पर आटा बिखरता नहीं है तो ऑयल का सही अमाउंट डल गया है। अब हम आटा गूंथ लेंगे। हमें सॉफ्ट डो रेडी करना है। सॉफ्ट डो रेडी हो गया है। इसे गूंथने के लिए लगभग दो कप पानी का इस्तेमाल हुआ है। अब हम हथेली में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और डो के चारों तरफ उसकी एक लेयर बना देंगे। आटा गूंथते समय हमने जो सूजी इसमें डाली है उसकी वजह से बीच में थोड़े हार्ड दाने फील होते हैं, मगर ये बाद में ठीक हो जाएंगे। अब हम डो को ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे। अब हम मसाला रेडी कर लेते हैं। एक पैन में तड़के के लिए तीन से चार स्पून ऑयल गरम कर लेंगे। गरम ऑयल में आधा चम्मच सरसों के दाने डाल लेंगे। सरसों के चटक जाने पर इसमें आधा चम्मच जीरा डाल लेंगे। थोड़ी देर जीरे को भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल लेंगे। मैं यहाँ पर लहसुन नहीं डाल रही हूँ, आप अगर डालना चाहें तो इस वक्त लहसुन भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर अदरक को भूनने के बाद हम इसमें तीन से चार मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डाल लेंगे।
हम प्याज को थोड़ी देर भून लेंगे। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच अमचूर, एक से दो बारीक कटी हरी मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून बेसन डालेंगे। बेसन को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे ताकि बेसन का जो कच्चा टेस्ट है वो ख़त्म हो जाए। बेसन को हमें मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेना है और अगर बेसन की कोई गांठ होगी तो उसे तोड़ लेना है। मसाले को लो फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो बेसन जल जाएगा। बेसन डालने के बाद मसाला भूनते हुए मुझे लगभग चार मिनट हो गए हैं और अब इसमें से भुने हुए बेसन की बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। अब हम इसमें दो उबले हुए आलू मैश करके डाल लेंगे। आलू को हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप सोच रहे होंगे कि प्याज की कचौरी में आलू क्यों डाले हैं। मोस्टली प्याज की कचौरी में आलू डाले ही जाते हैं क्योंकि आलू जो है वो मसाले को बाइंड करते हैं। आलू मसाले में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें नमक डाल लेंगे। आप अपने स्वादानुसार नमक डाल लें। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक लिया है। अब हम मसाले को दो से तीन मिनट के लिए और भून लेंगे। मसाला लो फ्लेम पर ही भूनना है। मसाला रेडी हो गया है। अब गैस बंद कर लेते हैं। डो को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। ये रेडी है। इसको अब हम हल्का सा गूंथ लेंगे। अब हम हथेलियों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और छोटी-छोटी डो बॉल्स तोड़ लेंगे। हमें जो यहाँ पे लोई बनानी है वो रोटी की लोई से छोटी होनी चाहिए। हमें लोई का ये साइज़ रखना है। इस तरह हम सारे आटे की डो बॉल्स तोड़ लेंगे। अब जो ये हमने डो बॉल्स ली है, या तो हम इनको बेल के छोटी-छोटी रोटियां बना लेंगे या फिर हम हाथों से ही इनको बड़ा कर लेंगे, जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस तरह से इसे थोड़ा मोटा रखना है। अब हम इसमें मसाला स्टफ़ कर लेंगे। मसाला डालने के बाद हम इस तरह से इसको सील कर लेंगे। हमें इसका मुंह अच्छी तरह से बंद करना है, नहीं तो तलते समय कचौरी फट जाएगी। इस तरह से हम सभी डो बॉल्स में मसाला भरने के बाद स्टफ्ड डो बॉल्स बनाकर रख लेंगे।
कचौरियाँ फ्राई करने के लिए एक पैन में ऑयल को गर्म होने रख देंगे। जब तक ऑयल गर्म हो रहा है, हम कचौरियों को बेल लेंगे। स्टफ्ड डो बॉल्स पे ऑयल लगा लेंगे और फिर बेलेंगे। बेलते समय ज़्यादा प्रेशर अप्लाई ना करें और ना ही इन्हें ज़्यादा बड़ा बेलें। हमें इस साइज़ की कचौरियाँ बेलनी है। इस तरह से सभी कचौरियाँ बेल लेंगे। तेल पूरा गर्म है या नहीं, ये चेक करने के लिए हम कचौरी को इस तरह से तेल में डुबो के रखेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बबल्स उठ रहे हैं, मतलब कचौरी फ्राई होना शुरू हो गई है। इसका मतलब है हमारा ऑयल प्रॉपर गर्म हो गया है। अब हम इसमें कचौरियाँ फ्राई कर लेंगे। कचौरियाँ फ्राई करने के लिए हमारा तेल बहुत गर्म होना चाहिए और जब हम इसमें कचौरियाँ डाल देंगे तो हम फ्लेम को लो कर देंगे। अभी हमें इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। जैसे ही इस पर हल्के से इस तरह से बबल्स दिखने शुरू होंगे तो हम कचौरियों को निकाल लेंगे। इस तरह से हम सभी कचौरियों को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जैसा कि मैंने बताया था कि हमें कचौरियों को लो फ्लेम पर फ्राई करना है। तो होता क्या है, एक बार ऑयल हमने गर्म कर लिया, उसके बाद हम लो फ्लेम पर कचौरी को फ्राई करते हैं, जिससे ऑयल का टेम्परेचर कम आ जाता है। और अगर हम इसमें और कचौरियाँ फ्राई करेंगे तो वो फूलेंगी नहीं। इसलिए हम जब भी एक बार कचौरी फ्राई करने के बाद नेक्स्ट लॉट कचौरी फ्राई करने के लिए डालेंगे तो हम पहले ऑयल को हाई फ्लेम पर गर्म कर लेंगे ताकि उसका टेम्परेचर मेंटेन हो जाए और उसके बाद फ्लेम को लो करके उसमें कचौरी फ्राई कर लेंगे।
मैंने सभी कचौरियों को हल्का सा फ्राई कर लिया है। एक बार ऑयल को हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लूँगी। ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें कचौरियों को दोबारा फ्राई करने के लिए डाल लेंगे। फ्लेम को लो कर लेंगे। लो फ्लेम पर कचौरियों को पलट पलट के अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। अगर कचौरियों को हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी। कचौरियों को सेकंड टाइम फ्राई करते हुए मुझे लगभग सात से आठ मिनट का समय हो गया है। कचौरियाँ अच्छे से फ्राई हो गई हैं और आप देख सकते हैं कि इनका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। रेडी है राजस्थान की मशहूर प्याज की कचौरी। इतने मटेरियल से हमारी अठारह कचौरियाँ बनी हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then bye.